इस बीच वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने दुनिया की सबसे बड़ी ई-कॉमर्स कंपनी अमेजन पर निशाना साधते हुए देश में ई-कॉमर्स कारोबार को ही में हो रही तेज ग्रोथ पर चिंता जताई। पीयूष गोयल ने कहा कि ई-कॉमर्स कारोबार की ग्रोथ प्रीडेटरी प्राइसिंग को बढ़ावा देती है, जिससे देश के करीब 10 करोड़ छोटे रिटेलर्स पर खराब असर पड़ता है। पीयूष गोयल ने कहा कि अमेजन को हुआ 6000 करोड़ रुपए का घाटा बताता है कि वो प्रीडेटरी प्राइसिंग गतिविधियों में शामिल है। प्रीडेटरी प्राइसिंग में जानबूझ करके सामान को कम कीमत पर बेचा जाता है ताकि मार्केट में कंपटीशन खत्म किया जा सके। आ, इतनी सख्त टिप्पणी अमेजन पर करने की क्या खास वजह रही?
काफ़ी नाराज़ नज़र आए पीयूष गोयल जी और उन्होंने कहा कि भाई ई-कॉमर्स को उन्होंने कई तरह से घेरा, मतलब ऐसा लगा कि कई रास्तों से आके बार बार वो ई-कॉमर्स पर प्रहार कर रहे हैं। पहले उन्होंने ये कहा कि ये यहाँ से मैं ये देखता हूँ अगले दस साल में पचास परसेंट से ज़्यादा मार्केट ई-कॉमर्स पर शिफ्ट हो जाएगा। उनका कहना ये था कि इससे छोटे रिटेलर्स को बड़ा नुकसान हो रहा है। उनका ये कहना था कि लोग इससे सोशल कम हो रहे हैं, घरों से बाहर नहीं निकलते हैं, पूरे दिन OTT देख रहे हैं, बाहर से मंगा के खाना खा रहे हैं, ज़्यादातर चीज़ें ऑनलाइन खरीद ले रहे हैं। और एक बात उन्होंने ये भी कही कि जो बड़े मार्जिन्स के प्रोडक्ट थे जिनसे छोटे रिटेलर चलते थे, पूरी इकॉनमी चलती थी, लोकल इकॉनमी चलती थी, उसको बड़ा नुकसान हुआ है। अब अगर बड़े मार्जिन की चीज़ पर वो जानबूझकर सस्ता करके ऑनलाइन बेचने लगेंगे तो निश्चित सी बात है कि छोटे रिटेलर्स को इसका नुकसान होगा।
नुकसान हो,
उन्होंने इस बात की वकालत की कि लोगों को अभी भी बाहर निकलना चाहिए, छोटे बाज़ारों में जाना चाहिए, बाज़ारों में जाकर सामान को खरीदना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक दुविधा मुझे नजर आती है, वो सरकार के भीतर थोड़ा सा अंतर्विरोध दिखता है। एक तरफ आप डिजिटल इंडिया की बात कर रहे हैं, एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि हमें लोगों को डिजिटलाइज डिजिटल पेमेंट कराने हैं, एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि डिजिटल इंडिया को बढ़ावा दीजिए, दूसरी तरफ आप ऐसा कैसे कहेंगे या ऐसा कैसे करेंगे कि आप अगर आपके देश में कोई निवेश आ रहा है अमेज़न से या कहीं से, तो आप ये कहें कि ये निवेश क्यों आ रहा है, इसको समझने की ज़रूरत है कि घाटे के बाद भी भारत में अगर कोई निवेश कर रहा है तो इसका मतलब कि वो बाजार पर कब्जा करना चाहता है, उसको बड़ी मांग दिख रही है। तो ये जो अंतर्विरोध है इससे सरकार को कहीं ना कहीं निपटना होगा और इस पर एक स्पष्ट रणनीति बनानी होगी कि आप चाहते क्या हैं। ई-कॉमर्स बढ़े, एक तरफ तो सरकार खुद ओएनडीसी लेकर आ रही है। अब आप सोचिए कितना बड़ा अजीब है कि एक तरफ सरकार खुद ओएनडीसी जैसा प्लेटफॉर्म ला रही है और दूसरी तरफ सरकार के ही एक मंत्री ये कह रहे हैं कि ई-कॉमर्स कंपनियों कंपनियां पर कोई बहुत गर्व से सीना चौड़ा करने वाली बात नहीं है, आप ये देखिए इसका नुकसान भी है। तो बीच का रास्ता क्या है, इस पर सरकार को गंभीरता से सोचना होगा।
सोचना हो। बात कर लेते हैं निर्मला सीतारमन जी की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आयकर विभाग के अधिकारियों को कहा है कि वे टैक्स पेयर को बेवजह परेशान ना करें और ना ही उनके साथ किसी तरह का असंगत व्यवहार करें। वित्त मंत्री ने यह भी कहा किसी टैक्स पेयर के खिलाफ सख्त कार्रवाई अंतिम विकल्प होना चाहिए। आयकर विभाग के अधिकारियों को टैक्स नोटिस में सरल और आसान भाषा इस्तेमाल करने की सलाह भी दी गई है ताकि टैक्स पेयर को नोटिस में कही बात आसानी से समझ में आ सके। सर, क्या संदेश देना चाह रही हैं वित्त मंत्री की वो मतलब क्या जो लोग टैक्स पे कर रहे हैं उनके साथ खड़ी है सरकार?
देखिए, वित्त मंत्री ने बुधवार को एक कार्यक्रम में ये बात बिल्कुल कही और ये बात बहुत मुझे लगता है कि समझने वाली है। आम फहम में अगर आप देखिए तो टैक्स का नोटिस आना, किसी को टैक्स का नोटिस आया है, यही बात इस तरह ली जाती है जैसे उसके नाम एफआईआर हो गई है। ये समझने की ज़रूरत है कि नोटिस का मतलब कभी भी आप ये ना समझें कि आपने कुछ गड़बड़ ही किया है। ठीक है, आपने कोई डॉक्यूमेंट, जैसे आपने मान लीजिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया, आपने कोई डॉक्यूमेंट, कोई जानकारी अगर फाइल की है, अगर वो जानकारी मिसमैच है, हो सकता है कोई मानवीय भूल की वजह से मिसमैच हो या हो सकता है आप भूल गए हो, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का ये अधिकार बनता है कि वो ये पूछे कि आपने ये जानकारी मिसमैच दी, क्या कोई भूल हो गई, क्या किसी वजह से, क्या आप और बताना चाहते थे बता नहीं पाए। वित्त मंत्री की पूरी कोशिश ये है कि आप ऐसा ना हो कि नोटिस आया, नोटिस का जवाब नहीं आया, सीधे पेनल्टी लगा दें या सीधे किसी आप ऐसे उस पर चले जाएं कि आप पर कार्रवाई होगी। तो वित्त मंत्री का कहना है कि जो भी भाषा हो, नोटिस भी जाए तो उसमें भाषा जो हो वो इस तरीके की हो कि आप जानना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं। देखिए, कानून डराने से ज़्यादा कानून पालन इसलिए किए जाएं कि आदमी अगर कोई अनैतिक काम कर रहा है तो उसे रोका जाए, या अनैतिक काम करने की सोच रहा है तो उसको रोका जाए। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया ना कि नोटिस आना ही अपने आप में एक बड़ा बड़ा जुर्म जैसा मान लिया था, यार उनको तो इनकम टैक्स का नोटिस आया है या उनको तो ईडी का नोटिस आया।
नोटिस आ गया
तो मेरा मानना यह है कि टैक्स डिपार्टमेंट को यह सलाह वित्त मंत्री की इसलिए है कि वो टैक्स पेयर्स के तरफ से ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आप ऐसा कोई चीज़ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो जो आपकी भाषा हो वो मन में डर बैठाने वाली ना हो, आपकी भाषा लोगों को समझने वाली, समझाने वाली हो और उनको ये समझ में आए, उनको इतने विकल्प दिए जाएं, उनको अपनी बात कहने का पूरा अधिकार दिया जाए और जो सजा देना है, जो पेनल्टी है, वो बिल्कुल अंतिम विकल्प।
ना, विकल्प होना चाहिए, ताकि मतलब पहले ही दिन से आदमी को गिल्टी फील ना मान करने लगे लोग और आसकर आसपास की जो सामाजिक जो दायरा होता है उसमें सबसे पहले गुनाहगार मान लिया जाता है, तो ऐसी स्थिति ना उत्पन्न हो।